चलिए दोस्तों, स्वागत है आप सभी का World Affairs चैनल पर। स्टार्ट करते हैं अपने आज के current affair डेली बेसिस पर। यहाँ पर आप पढ़ सकते हैं quick point, organiser special day, MCQ news of the day, N P Y Qs. आप मेरा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करें। दोस्तों इस वीडियो का जो पीडीएफ है सिर्फ और सिर्फ इसी टेलीग्राम चैनल पर मिलता है, Aman sir wifistudy. और पीडीएफ जो है रिवीजन के लिए ज़रूरी होता है, डेफिनेटली इसे ज्वाइन करिएगा। और सिक्स ए एम पर वीडियो डेली आती है, रेगुलर देखें, टेन मिनट का वीडियो, तभी बेनिफिट होगा। चलिए आज के दिन की शुरुआत, पहला क्वेश्चन, कौन सी कंट्री ने हाल फिलहाल में तीन हज़ार मैट्रिक टन का वीट जो शिपमेंट है वो अफगानिस्तान को दोबारा भेजा है? तो आंसर है इंडिया के द्वारा। और इसके चलते ही इंडिया ने कंप्लीट कर दिया है तैंतीस हज़ार साढ़े तैंतीस हज़ार मैट्रिक टन का जो वीट अफगानिस्तान को भेजना था। वर्ल्ड फूड प्रोग्राम के अंतर्गत जो पार्टनरशिप इंडिया ने करी थी उसके अंतर्गत ह्यूमैनिटेरियन असिस्टेंस के रूप में जो है भेजा गया। इससे पहले जो है ये जो रूट यूटिलाइज़ किया गया वो पाकिस्तान से होके जाता है। इंडिया ने प्रपोजल रखा था पाकिस्तान के सामने सात अक्टूबर को ट्रांजिट फैसिलिटी का, जो कि वीट प्रोवाइड कराना था, तो वो एक्सेप्ट भी किया था पाकिस्तान के द्वारा चौबीस नवंबर से। तो ये फाइनली ह्यूमैनिटेरियन जो है अप्रूवल दिया गया है। ये अरविंद बागची जो स्पोक्स पर्सन है, चीफ जो एक्सटर्नल अफेयर मिनिस्ट्री के, उनके द्वारा ये अपडेट दिया गया है। Let's see the next question. Activist Teesta Setalvad जो हैं इनको अरेस्ट किया गया है on the charge of by the state anti terrorist code. तो आंसर क्या है, ये कहाँ पे? तो गुजरात में है। अब ये मुद्दा कहाँ से आता है, देखिए आपको मैंने एक लास्ट क्लास में डिस्कस किया था जो ज़ाकिया जाफरी का केस, जिसमें उन्होंने जो पिटीशन डाली थी नरेंद्र मोदी जी और बहुत सारे और लोगों के ख़िलाफ़ गुजरात के कल्प्रिट्स के रूप में, वो जो है सुप्रीम कोर्ट ने याचिका पूरी दायर कर दी। उसका जो एसआईटी है उसको एसआईटी का क्लीन चिट उसको एक्सेप्ट किया, तो उसी से संबंधित है। अब जो ज़ाकिया जाफरी थी, जिनके हस्बैंड की जो कि एमपी के कांग्रेस मिनिस्टर थे उस समय, जिनका रोयट में मृत्यु हुआ था, उन्होंने ये पिटीशन डाली थी। और उनको सपोर्ट करने वाला कौन था, एक एनजीओ था और उस एनजीओ की हेड हैं, ठीक है, तिस्ता सेटलवाड। तो अभी हाल फिलहाल में गुजरात एंटी टेस्ट टेररिस्ट जो स्क्वाड है उनके द्वारा जो है इन्हें कस्टडी में लिया गया है from Mumbai in connection with the FIR registered against her at Ahmedabad city. तो ये एक मुद्दा है। Let's see the next question. कौन सी कंट्री के प्रेसिडेंट ने हाल फिलहाल में गन सेफ्टी लेजिस्लेशन जो है इसे साइन किया है? तो ये भी एक बड़ी बात है अमेरिका में जो हुआ है। अभी इससे पहले कनाडा में भी गन कल्चर को कम करने के लिए जो है कोशिश की गई और अब यहाँ पे एक इनिशिएटिव लिया गया। यूएसए में अभी दो बड़े लेजिस्लेचर हुए हैं, एक तो अबॉर्शन के संबंध में और दूसरा गन सेफ्टी के संबंध में। ये डेफिनेटली ये इस वजह से हुआ है कि हाल फिलहाल में अमेरिका में शूटिंग हुई, उवाल्डा टेक्सास एलिमेंट्री स्कूल है और बफेलो में, तो ये एक बड़ा इशू बना कि जो यूथ है उनके पास ये गन कहाँ से आ रही है, या फिर अगर इनको राइट दिए गए तो किस वजह से।
तो इसी वजह से सीनेट ने पास किया एक बिल जिसमें जो है एनहांस किया जाएगा, बैकग्राउंड चेक होगा कि एक यंग गन बायर जो 18 से 21 के बीच में है उसको गन मिले तो किस वजह से मिले। तो मतलब इससे गन कल्चर को जो है कम करने की कोशिश की जाएगी। और इसमें जो वोटिंग हुई है उसमें सपोर्ट सभी ने दिया है ऑलमोस्ट। और let's see the next question, कौन सी ऑर्गेनाइजेशन के चीफ ने वार्न किया है वर्ल्ड को कि वर्ल्ड पूरा जो है फेस कर सकता मल्टीपल फेमाइन अभी इस ईयर भी और आने वाले ईयर्स में भी। तो ये यूनाइटेड नेशन के द्वारा ऐसा कहा गया, United Nation secretary general Antonio Guterres के द्वारा वार्न किया गया कि जो पूरी दुनिया है it is at the risk of multiple famine. और इसमें जो एक एड ऑन किया गया है यूक्रेन और रशिया की वॉर की वजह से जो है डिस्ट्रप्शन जो है और इंक्रीज़ हुआ है। क्लाइमेट चेंज तो वैसे भी जो है बहुत ज़्यादा नुकसान कर रहा था, क्योंकि यूक्रेन का जो फूड एक्स ग्रेन है वो एक्सपोर्ट होता था पूरी दुनिया में, अभी वो होल्ड पे है। रशिया जो फूड और फर्टिलाइज़र देता था पूरी दुनिया में वो होल्ड पे है। ऑयल एंड ऑल ये बहुत बड़ा इशू बन चुका है, उसके ऊपर से क्राइसिस चल रहे हैं। तो ये इस वजह से ऐसा स्टेटमेंट जो है दिया गया है। चलिए एक और क्वेश्चन देखिएगा। रिसेंटली कौन जो है गोल्ड मेडल जीते हैं क्यूसानोव मेमोरियल 2022 एथलेटिक्स में? तो नवजीत ढिल्लोन के द्वारा जो है ये जीता गया है। ये जो पूरा टूर्नामेंट है ये world athletic bronze level event है जो कि उसानो मेमोरियल 2022 एथलेटिक्स इवेंट हो रहा है। और ये एक तरीके से एंट्री लेवल गेम भी कह सकते हैं कॉमनवेल्थ के लिए, जिसमें इंडिया के वुमेन डिस्कस जो थ्रोअर है नवजीत ढिल्लों, इन्होंने गोल्ड मेडल जीता है। ठीक है, तो ये पूरा इवेंट हो कहाँ रहा है? कजाकिस्तान में हो रहा है ये पूरा इवेंट। उसके अलावा और भी बहुत खिलाड़ी जैसे जो द्युतचंद जी हैं इनके द्वारा जो है ये भी जो है अभी रिले जो हुआ है उसमें सिलेक्ट हुए हैं, कॉमनवेल्थ गेम के लिए भी अभी ये सिलेक्ट हो चुके हैं। तो ये दो तीन पॉइंट हैं जो आपको मिल सकते हैं। Let's see the next question. Union health minister जो हैं हमारे, उन्होंने हाल फिलहाल में विज़िट किया है कहाँ पे? तो आंसर है इस क्वेश्चन का चेन्नई में। तो ये विज़िट है चेन्नई में, तीन दिन का विज़िट है जिसमें ये बहुत सारी चीज़ें करने वाले हैं, जिसमें से सबसे इम्पोर्टेंट होगा जो बाकी विज़िट के पॉइंट्स हैं वो ज़रूरी नहीं है, लेकिन ये इम्पोर्टेंट है कि ये ICMR National Institute of Research जो ट्यूबरक्लोसिस के लिए है सिटी में चेन्नई में, वहाँ पे विज़िट कर रहे हैं। और उसके अलावा फाउंडेशन स्टोन रख रहे हैं न्यू टेक्नोलॉजी सेंटर के इसी कैंपस में, तो इम्पोर्टेंट है। उसके अलावा जो है ये जो है Central Institute of Petrochemical Engineering and Technology जो है यहाँ पे भी विज़िट कर रहे हैं। तो ये दो तीन लोकेशन है जो आपको मिल सकता है कि चेन्नई में है कि नहीं है, क्योंकि डेफिनेटली लोकेशंस पे ही क्वेश्चन आएगा यहाँ से। चलिए एक और क्वेश्चन देखिएगा।
नेशनल लोक अदालत जो है कंडक्ट की जा रही है किस स्टेट में, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ये तेलंगाना में कंडक्ट की जा रही है। ये कह सकते हैं जस्टिस को और फास्ट ट्रैक करने के लिए ये बहुत अच्छी बात है कि नेशनल लोक अदालत कंडक्ट किया जा रहा है तेलंगाना में सभी लेवल पे, from high court to taluk level, जो तलुका लेवल जो होता है उन सभी में, for all kind of civil and compoundable criminal cases जो हैं सभी के लिए। और इसमें ये भी कहा गया है कि अगर किसी व्यक्ति का जो सेटलमेंट नहीं हुआ किसी भी केस का विजुअल और वर्चुअल वर्चुअल मोड में, तो वो क्या कर सकते हैं कि वो जो है यहाँ पे न्याय ले सकते हैं। डिस्ट्रिक्ट लीगल सर्विस अथॉरिटी के पास उन्हें अप्रोच करना पड़ेगा और उसके बाद जो है उनको ये सर्विसेज दी अगर इवन उन्होंने अगर अपना अमाउंट फंड जो है कोर्ट में डाल दिए तो वो भी रिफंड हो जाएगा, ठीक है। बट the condition इसकी जो उनका सॉल्यूशन है वो लोक अदालत से मिला हो और कोई भी अपील जो है उसके बाद लोक अदालत के बाद और कहीं ना हो। चलिए देखिए एक और क्वेश्चन देखिए, कौन सी कंट्री ने अपोज किया है G twenty event in Jammu Kashmir? तो डेफिनेटली पाकिस्तान ही अपोज कर सकता है। तो पाकिस्तान ने ये चीज़ बोली है कि जम्मू कश्मीर जो है इंटरनेशनली रिकॉग्नाइज डिस्प्यूटेड टेरिटरी है बिटवीन पाकिस्तान एंड इंडिया। तो यहाँ पे जी ट्वेंटी करना मतलब रिकॉग्नाइज करना है कि this is the part of India. तो अभी जो है शेड्यूल्ड है कि ये मीटिंग होगी और अब इससे पहले जो है पाकिस्तान इस चीज़ को काउंटर कर रहा है। सिर्फ इतना सही पॉइंट है कि जी ट्वेंटी मेंबर्स जो हैं इन्हें जो है इस चीज़ को रिजेक्ट करना चाहिए जी ट्वेंटी की मीटिंग जम्मू कश्मीर में, तो ये पॉइंट है। बाकी इंडिया ही इसमें जो है अपर हैंड रखेगा डेफिनेटली। नवीन श्रीवास्तव जो है न्यूली अपॉइंटेड एम्बेसडर हैं कहाँ के? तो आंसर इस क्वेश्चन का नेपाल के। देखिए नवीन श्रीवास्तव जो हैं एक इम्पोर्टेंट पर्सन है अगर एक्सटर्नल मिनिस्ट्री के हिसाब से देखा जाए, क्योंकि इन्होंने बहुत जगह अपना जो है जो योगदान दिए। ये एम्बेसडर पहले कंबोडिया के रह चुके हैं 2015 से 17। इसके अलावा ये वॉशिंगटन, बीजिंग, हांगकांग हर एक जगह जो है एज अ डिफरेंट कैपेसिटी में इन्होंने काम कर रखा है। इवन ये अभी additional secretary East Asia division जो है थे, अभी इनको जो है नेपाल का एम्बेसडर बनाया गया है इंडिया की तरफ से। ये 1993 बैच इंडियन फॉरेन सर्विसेज से हैं, तो इम्पोर्टेंट है, क्वेश्चन आपको मिल सकता है इनके ऊपर कि न्यू एम्बेसडर नेपाल के कौन है। रशिया न्यूक्लियर कैपेबल मिसाइल जो है कौन सी कंट्री को दे रहा है? तो बेलारूस को। देखिए इस समय अगर देखा जाए यूक्रेन यूक्रेन रशिया के वॉर के समय सबसे ज़्यादा सपोर्टिव उस एरिया में सिर्फ बेलारूस रहा है रशिया को। तो रशिया और बेलारूस के बीच में एक अच्छा टाई अप हो गया। तो रशिया जो है सप्लाई कर रहा है न्यूक्लियर कैपेबल सत्तर एम मिसाइल सिस्टम बेलारूस को, अभी आने वाले मंथ में ये अनाउंसमेंट किया गया है, ठीक है। जो वेपन ट्रांसफ़र की जो डिटेल्स हैं वो सब जो है डिस्कस की जाएगी अभी दोनों देशों के बीच में। अगर देखा जाए इसका एम एक मोबाइल गाइडेड मिसाइल है जो जिसमें जो है एस एस ट्वेंटी सिक्स टोन लगा हुआ है। तो ये ये जो है इम्पोर्टेंट है, क्वेश्चन आपको मिल सकता है कि बेलारूस को रशिया ने जो है क्या देने की बात करी है, कौन सा मिसाइल सिस्टम जो है देने की बात करी है। चलिए देखिए एक और क्वेश्चन, कौन सी कंट्री और यूरोपियन यूनियन जो है इन्होंने एग्री किया है कि ये दोबारा रीस्टार्ट करने वाले न्यूक्लियर न्यूक्लियर डील। तो आंसर है इस क्वेश्चन का ईरान। डेफिनेटली जो न्यूक्लियर डील है इसका जो मुद्दा है वो यूएसए और ईरान के बीच में है, लेकिन अभी हाल फिलहाल में यूरोपियन यूनियन इसमें जो है इंटरमीडिएटर की तरह काम करके जो है ये चीज़ करना चाहता है कि जो डील है इसको दोबारा कंटिन्यू किया जाए। अभी हाल फिलहाल में ब्लॉक फॉरेन पॉलिसी चीफ जो हैं इनके द्वारा विज़िट किया गया और उसके बाद इन्होंने बात करी है कि जो न्यूक्लियर टॉक्स हैं यूएसए की जो है यूएसए जो है स्टार्ट कर दे। तो यही अपडेट है, उसके अलावा और कुछ नहीं है, क्योंकि इससे पहले जो है रिस्टोर करने का दो हज़ार पंद्रह का ये न्यूक्लियर अकॉर्ड है, तो इस पर जो है अभी भी बात चल रही है। क्विक पॉइंट देखिएगा, हाल फिलहाल में चेयरमैन फॉक्सकॉन के जो हैं योंग लुइस के साथ इनकी मीटिंग हुई तो नरेंद्र मोदी जी की। कौन सी कंट्री ने रिजेक्ट किया यूएसए का स्टेट पार्टनरशिप प्रोग्राम? नेपाल ने। हाल फिलहाल में म्यूचुअल कॉरपोरेशन का डिस्कशन ब्रिक्स में किस मेंबर के द्वारा किया गया? तो हमारे इंडिया के द्वारा, नरेंद्र मोदी जी के द्वारा। चलिए तो ये है आज के क्विक पॉइंट। देखिए मैंने कल एक सवाल पूछा था कि फंगस की स्टडी को क्या कहते हैं, फंजाई स्टडी को, तो माइकोलॉजी कहते हैं। अंकिता का आंसर बिल्कुल सही। आज का सवाल देखिए, ब्रॉन्ज जो अलॉय है उस वो किसका बना हुआ है, तो इसका आंसर कमेंट बॉक्स पे दीजिएगा। दोस्तों टेलीग्राम चैनल ज़रूर ज्वाइन करना, क्योंकि देखो अगर आपको पीडीएफ मिलेगी ना तब आपको बेनिफिट रहेगा। मैं आपको डेली बाय द नाइट इसका पीडीएफ भी देता हूँ और बाकी अन्य पीडीएफ भी देता हूँ इसी Telegram channel Aman sir wifi study, जिसमें सबसे ज़्यादा बच्चे कनेक्टेड हो, सर्च कर लीजिएगा, उसमें जुड़िएगा, टेस्टथॉन यूटिलाइज करिए। दोस्तों रिपोर्ट एंड विन का ऑप्शन अवेलेबल है, और क्योंकि मंथ का लास्ट टाइम है, अगर आप किसी भी एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं ना, आपको बस एक पूरा सब्सक्रिप्शन लेने के लिए, चाहे कोई भी एग्ज़ाम हो, आपको सिर्फ एक कोड यूज़ करना है, जिससे आपको जितने भी आप एग्ज़ाम देख रहे हैं, इसके अलावा जो भी unacademy में एग्ज़ाम होते हैं, सारे जो प्रिपरेशन होती है, सब में आपको बेनिफिट होगा। आप एटलीस्ट एक बार ही जब भी कोर्स ज्वाइन करें तो एक बार ही लाइव अमन कोड लगा के देखिएगा, यू विल सी कि जो आपके प्राइजेज जो मैक्सिमम डिस्काउंट हो सकता है ना, वो आपको जो है लाइव अमन पे मिलने वाला है। अगर आप आज ज्वाइन कर रहे हैं तो आज ही लाइव अमन कोड लगा के देखिए, बस इधर कोड लगाना है लाइव अमन प्रोसीड टू पे से पहले, you will find the change, जो आपके प्राइजेज हैं वो बिल्कुल जो है कम हो जाएंगे। तो यूटिलाइज़ करिएगा, सेशन को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिए। Thanks a lot for watching.